सभी शिक्षक बंधुओं को मेरा प्रणाम। आप सभी से मेरा निवेदन है कि केंद्र सरकार की जो महत्वपूर्ण योजना है NMMS, national means cum merit scholarship जो परीक्षा है, इसके लिए आवेदन पत्र भरने प्रारंभ हो गए हैं और पिछले साल की भांति ही इस साल भी ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएँगे, जो कि शाला दर्पण के माध्यम से हम स्कूल लॉगिन से फिल कर सकते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि आर्थिक रूप से जो कमज़ोर और प्रतिभाशाली विद्यार्थी हैं, वो बच्चे अपनी उच्च माध्यमिक स्तर तक की शिक्षा निर्बाध रूप से पूर्ण कर सकें, इस उद्देश्य को लेकर केंद्र सरकार द्वारा यह योजना चलाई जा रही है। और हमारे राज्य राजस्थान में राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उदयपुर के द्वारा यह परीक्षा आयोजित की जाती है। राज्य स्तर पर प्रत्येक राज्य का कोटा होता है। न्यूनतम जो उत्तीर्णांक हैं 40 प्रतिशत उत्तीर्णांक होते हैं इस परीक्षा के लिए। हालाँकि यदि ज़्यादा बच्चे एलिजिबल होते हैं तो मेरिट से, मेरिट सिस्टम से उसमें बच्चे सेलेक्ट होते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात कि जो अभावग्रस्त बच्चे हमारे पास आ रहे हैं, उन बच्चों को संबल मिल सके, एक हमारा छोटा सा प्रयास उन बच्चों के लिए एक बड़ी उम्मीद की किरण लेकर आता है। छात्रवृत्ति की जो राशि है वो एक हज़ार रुपये प्रति माह और नाइन्थ से ट्वेल्थ तक अध्ययन करने पर वो मिलती है और परीक्षा सिर्फ एक बार पास करनी होती है। तो इस NMMS परीक्षा के फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं 14 जनवरी से और अंतिम दिनांक है 24 जनवरी। तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि ये निर्देश शायद आप लोगों तक पहुँच गए होंगे, आपने पढ़ लिए होंगे। यदि किसी कारण से रह भी गए हों या कुछ मन में संशय हो तो मैं कोशिश करूँगा कि इन आदेशों को स्पष्ट कर, कर सकूँ आपके सामने, आपके साथ साझा कर सकूँ। और यदि मेरे इस वीडियो से एक भी बच्चे का भला होता है तो मैं अपने आप को कृतार्थ मानूँगा। आपसे विशेष निवेदन है कि जितने भी बच्चे पात्र हैं, पात्रता या किस तरह का परीक्षा पैटर्न होता है, आवश्यक दस्तावेज क्या-क्या होते हैं, उसके लिए अलग सी वीडियो है, आप वो देख सकते हैं। अभी इस वीडियो में मैं सिर्फ चर्चा करना चाहूँगा कि संस्था प्रधान या कहें शिक्षक के द्वारा क्या-क्या कार्य करने हैं, हमें क्या-क्या कार्य करने हैं जिससे कि बच्चों के फॉर्म भरे जा सकें। तो टाइटल है आज इस लेटर का कि NMMS परीक्षा 2022 के ऑनलाइन आवेदन के लिए संस्था प्रधान हेतु दिशा निर्देश। इनमें हम बात करेंगे कि किस तरह से फॉर्म भरे जाएं? तो सर्वप्रथम शाला दर्पण में लॉगिन करेंगे, स्कीम पर टैब पर क्लिक करेंगे तो वहाँ NMMS लिखा आएगा। वहाँ फिल एप्लीकेशन पर जब हम क्लिक करते हैं तो बच्चों के नाम खुल जाते हैं। यदि आपको लगे कहीं समस्या आ रही है तो आप संपर्क कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो उस टाइप का भी वीडियो बनाने का मैं प्रयास करूंगा। शाला दर्पण पर स्कूल आईडी से लॉगिन करने पर बच्चों के फॉर्म भरे जाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बच्चों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनमें और स्कूल रिकॉर्ड में डिफरेंस नहीं होना चाहिए, अंतर नहीं होना चाहिए, क्योंकि यदि सिलेक्शन होता है बच्चे का तो उसको छात्रवृत्ति मिलने में दिक्कत होती है। इसलिए सबसे पहला काम आधार कार्ड के डाटा, यानी उसका नाम स्पेलिंग सहित, नाम, पिता का नाम और जन्मतिथि, जैसा विद्यालय रिकॉर्ड में है वैसा ही उसका हो। यदि नहीं है तो अभी हमारे पास टाइम है, हम उसके आधार कार्ड में करेक्शन करवा सकते हैं। मैंने पहले ही कहा है थोड़ा सा हमें पेन लेना पड़ेगा, और क्योंकि बच्चे इतने हमारे पास जो आते हैं वो इतने अवेयर नहीं हैं कि जो खुद से इतना अपना काम कर सके। आधार कार्ड में बच्चे का वही नाम हो जो उसकी सातवीं की अंक तालिका में है। उसकी सातवीं की अंक तालिका लेंगे। यदि जाति प्रमाण पत्र की आवश्यकता है तो जाति प्रमाण पत्र लेंगे। निशक्त जन प्रमाण पत्र यदि लागू है तो वो प्रमाण पत्र लेंगे। आय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र बच्चे का लेंगे जिसमें डेढ़ लाख रुपए से अभिभावक की आय ज़्यादा नहीं हो। डेढ़ लाख रुपए तक वार्षिक आय वाले अभिभावकों के बच्चे इसके लिए पात्र हैं। और साथ ही दो फोटो ले लें, हालांकि स्कैन नहीं होगी, जैसे ही हम प्रिंट निकालेंगे उसके ऊपर हमें फ़ोटो लगानी होगी और दूसरी फ़ोटो रख लें। भविष्य में जब प्रवेश पत्र जारी होंगे तो प्रवेश पत्र पर भी हमें फ़ोटो लगा के देनी है। और इसमें निर्देश में लिखा है कि समान फ़ोटो हो। तो साथियों हम देखते हैं कई बार एक बच, एक फ़ोटो बच्चे ने ला के दे दी और दोबारा जब फ़ोटो मांगते हैं तो कहता है फ़ोटो नहीं है। तो कोशिश करें अभी दो फ़ोटो उससे लेके रख लें ताकि बाद में दिक्कत नहीं आए। शाला दर्पण पर जो सूचनाएं भरी हुई है उनको एक बार एसआर रजिस्टर से मिलान कर लें। कहीं कोई त्रुटि रह रह जाएगी तो बाद में यदि बच्चा परीक्षा पास कर लेता है और उसके बाद कहीं हमारी थोड़ी सी लापरवाही की वजह से वो बच्चा छात्रवृत्ति प्राप्त करने से चूकता है तो वहाँ फिर हमारा जो दुख होता है वो बड़ा भारी होता है। और तो उससे बचने के लिए हमें अभी एसआर रजिस्टर से मिलान कर लेना चाहिए। पात्रता की बात करें, इसमें लिखा है कि विद्यार्थी के दस्तावेज प्राप्त होने पर यह सुनिश्चित कर ले कि वह पात्र है। पात्र होने के बाद ही हमें फॉर्म भरने हैं। पात्रता की शर्त है सातवीं कक्षा राजकीय विद्यालय से उत्तीर्ण हो, और हालाँकि अब की बार गत वर्ष परीक्षा नहीं हुई थी, इसलिए जो मिनिमम पासिंग मार्क्स है उसकी बाध्यता अब की बार नहीं है। नहीं तो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं पचपन परसेंट और पचास परसेंट की बाध्यता है। आय प्रमाण पत्र की बात हो गई है, आधार कार्ड। अगर फॉर्म भरते समय हमें महसूस हुआ कि कहीं उसकी प्रविष्टियों में कमी है तो बच्चे की जो प्रोफाइल है, प्रपत्र नौ है या प्रपत्र पाँच जैसा भी उचित लगे उसमें हम संशोधन कर सकते हैं। जो आवेदन पत्र हैं वो केवल ऑनलाइन ही होंगे, ऑफलाइन नहीं भरे जाएँगे और अंतिम तारीख 24 जनवरी है। अंतिम तारीख का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि अक्सर ये होता है कि हम अंतिम तारीख तक नहीं भर पाते हैं और अंतिम अंतिम तारीख पर फिर हमें परेशानी होती है। तो आपसे निवेदन है कि शीघ्र ही बच्चों के दस्तावेज कलेक्ट करके और फॉर्म भरने की कार्रवाई पूरी कर लें। इसके बाद छठा बिंदु है, ये है कि संस्था प्रधान को सभी विद्यार्थियों की फीस एक साथ ऑनलाइन जमा करवानी है। तो साथियों, आपको मैं बता देना चाहूँगा कि पिछले साल फीस का ऑप्शन विद्यालय लॉगिन पर नहीं था, पीओ लॉगिन पर था और पीओ लॉगिन पर से फीस जमा करवाई गई थी स्कूल वार। लेकिन अब की बार अभी तक फीस का मॉड्यूल पीओ लॉगिन पर चालू नहीं हुआ है। जैसे ही चालू होगा आपको सूचित कर दिया जाएगा कि किस तरह फीस जमा होगी। अभी फीस का कोई ऑप्शन नहीं है। फॉर्म भरने के बाद उसकी हार्ड कॉपी निकालना न भूलें, हार्ड कॉपी निकालनी है। हार्ड कॉपी पर जहां कॉलम बना हुआ है वहां बच्चे की फ़ोटो पेस्ट करनी है, बच्चे के साइन करवाने हैं और संस्था प्रधान के साइन होने हैं। और ये आठवां बिंदु है, सबसे महत्वपूर्ण है। मूल आवेदन पत्र और दस्तावेजों के साथ, हार्ड कॉपी दस्तावेज के साथ विद्यालय में यदि विद्यार्थी का चयन हो जाता है एनएमएमएस के स्कॉलरशिप के लिए तो पाँच वर्ष तक उनको सुरक्षित रखना है। और यदि चयन नहीं भी होता है तो एक वर्ष तक तो उनके आवेदन पत्र सुरक्षित रखे जाएँगे, क्योंकि आरटीआई के तहत यदि सूचना मांगी जाती है तो वो हमारे लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें, अलग से फ़ाइल बना लें, सभी दस्तावेज़ पूर्ण हों, ये हमें निश्चित करना है। आगे लिखा है कि वर्तमान में आठवीं कक्षा में अध्ययनरत हो, राजकीय विद्यालय की बात है, राजकीय विद्यालय में आठवीं कक्षा में अध्ययनरत हो और सातवीं कक्षा भी वो राजकीय विद्यालय से ही उत्तीर्ण हो। ये उसकी पात्रता में हमने बात की थी, पात्रता में देख लें हम। इसके बाद ये आरटीआई वाली बात हुई है। हम्म हार्ड कॉपी लगा लें, सही है, फोटो लगा लें, हस्ताक्षर ये भी हो जाएगा। हाँ, चौदह नंबर बिंदु जो कह रहा है, एक बार फिर से ध्यान दें कि इसमें शाला रिकॉर्ड और शाला दर्पण और उसके दस्तावेज सभी में अंतर नहीं होना चाहिए, किसी में वर्तनी की दृष्टि से भी स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं होनी चाहिए। तो साथियों, ये था NMMS 2022 के लिए शिक्षकों एवं संस्था प्रधानों के लिए जो निर्देश जारी हुए हैं उनके बारे में चर्चा की मैंने। और मैं आपसे पुनः आग्रह करूंगा कि अधिकाधिक बच्चों को लाभान्वित करने का प्रयास करें। आपका एक छोटा सा प्रयास पुण्य का कार्य है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।